दो गलत फहमियां आप सभी के सामने दूर करूंगा। पहला, ट्विटर के ब्लू टिक को लेकर उसकी क्रेडिबिलिटी पे सवाल उठाए जाने लगे हैं। Second, dictatorship. Anjana Om Kashyap ji का क्लिप देखा तो मुझे लगा कि प्रासंगिक बात है, गुजरात का चुनाव भी है, इससे बेहतर कुछ हो नहीं सकता। तो आज डिक्टेटरशिप बताऊंगा, साबित करूंगा कैसे एक पार्टी के अंदर आप कहते हैं Congress के अंदर है, BJP में नहीं है, BJP में है तो Congress के अंदर नहीं। तो वो कहने से पहले आप मेरा वीडियो देख लेंगे तो आप वो कहना बंद कर देंगे। तो शुरू करते हैं ब्लू टिक से। अभी आपको पता है कि अगर आप ट्विटर पर है तो आपके पास ब्लू टिक होगा। अगर ब्लू टिक आपके पास है तो नब्बे दिन के अंदर आपके ब्लू टिक को बचाने के लिए आपको you Twitter की नई गाइडलाइंस हैं कि आपको पैसे देने पड़ेंगे, तभी आप उस ब्लू टिक को आगे कैरी ऑन कर सकते हैं। मामूली फीस आपको देनी पड़ेगी। जो फीस तय की गई है वो सोलह सौ रुपये दी गई है, लेकिन बाद में Elon musk कहते हैं कि हमने हर देश के हिसाब से इस फीस को अलग रखा है, यानी कि देश की परचेजिंग पावर देखी जाएगी, उस परचेजिंग पावर के हिसाब से फीस आपसे ली जाएगी। तो भारत में आठ डॉलर तकरीबन आप कहें तो छह सौ सात सौ के आसपास आपको फीस देनी पड़ेगी। आपको सुविधाएं मिल जाएंगी, यानी कि रैंकिंग में आपको ऊपर, रीडू, अंडू, एडिट जैसी सुविधाएं आपको मिल जाएंगी, वो सारी चीजें एड ऑन हो जाएंगी। लेकिन जो पैसा नहीं देगा उससे ब्लू टिक छीन लिया जाएगा। ये साफ तौर पर बात निकल के आती है। सवाल यहां पर यह है कि बहुत सारे इसके अपने फायदे भी हैं ब्लू टिक के, तो नुकसान है। फायदे कैसे हैं कि फेक और ओरिजिनल में आप अंतर कर सकते हैं, गुमराह होने से बच सकते हैं, आपकी क्रेडिबिलिटी ज़्यादा हो जाती है, आपकी बातों को ज़्यादा सुना जाता है जब आप ट्वीट करते हैं या फिर रीट्वीट करते हैं, किसी को टैग करते हैं, तो बहुत सारी सुविधाएं आपको मिलती हैं। जब आपके पास ब्लू टिक नहीं होगा तो क्रेडिबिलिटी पर थोड़ा सा सवाल उठता है, आप जेन्युइन हैं नहीं हैं, वो एक अलग मसला बन जाता है। लेकिन ब्लू टिक होता है तो आप, आप तब आपकी बातों को सुना जाता है, न्यूज़ में आपके स्क्रीनशॉट लगाए जाते हैं क्योंकि आप वेरीफाइड हैं। अब आपने देखा होगा कि बहुत बहुत लोगों के जो ट्विटर अकाउंट्स हैं उनके फॉलोअर पचास भी होते हैं, उनके अकाउंट वेरीफाई हो जाते हैं। देखो यहाँ पर सारा खेल आना शुरू हो जाता है। देखिए बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि देखो किसी के पास आठ सौ रुपये हैं, वो ट्विटर को देगा, ब्लू टिक ले लेगा। नहीं, अभी भी ऐसा नहीं है। गलतफहमी यहाँ पर लोगों को हो चुकी है कि आप रुपए देंगे, बहुत सारा पैसा देंगे, आपको ब्लू टिक मिल जाएगा। नहीं, जो प्रोसेस पहले था ना वो प्रोसेस अभी भी है। उस प्रोसेस के तहत आपको ब्लू टिक मिल जाएगा तो आपको कुछ फीस जमा करनी पड़ेगी, तब जाकर के आपको ब्लू टिक मिलेगा। ऐसा नहीं कि आपने उस प्रोसेस में आप गए नहीं, सीधा आठ सौ रुपये आपने दिया और आपको ब्लू टिक मिल गया, ऐसा नहीं है। जो पहले प्रोसेस था उस प्रोसेस को कैरी फॉरवर्ड करेंगे, फिर आपको फीस देनी पड़ेगी और तब जाकर के आपको ब्लू टिक मिलेगा। पहली बात, क्रेडिबिलिटी पे कोई भी बात नहीं आती है। अब ये होगी मेरी एक बात। दूसरी बात मैं कह सकता हूं कि ट्विटर के माध्यम से जो लोग क्रांति कर रहे थे, क्रांतिकारी बातें कर रहे थे, अब उनको समझ में आना चाहिए कि ट्विटर आने वाले वक्त में अब फ्री नहीं रहने वाला है। अब आपको ट्विटर पर पैसे देने पड़ेंगे क्रांति करने के लिए, आपका थोड़ा सा बजट मंथली हिल जाएगा। अब मैं सवाल पूछना चाहता हूं कि अगर आपके पास ट्विटर पर ब्लू टिक होता तो क्या उस ब्लू टिक को रिटेन करने के लिए आप क्या पैसे देते, वो भी हर महीने आठ सौ रुपए देते? मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। एज अ यूट्यूबर हमें पैंतालीस परसेंट देना पड़ता है यूट्यूब को, उनके एग्रीमेंट में होता है। तो अब ट्विटर ने भी पैसे लेना शुरू कर दिया है। तो आपके हिसाब से Elon musk का ये स्ट्रोक कैसा लगा आपको? वाकई अच्छा है या नहीं है? या फिर भैया बिजनेसमैन तो ऐसा ही करेगा, कमाएगा तभी तो दूसरी जगह लगाएगा। आपका क्या सोचना कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। दूसरी बात मैं आपको बताता हूं Anjana Om Kashyap की।
अगर आपको वो क्लिप याद होगा जहां पर Anjana Om Kashyap स्टूडियो में होती हैं, पूछती हैं कि गुजरात के मुख्यमंत्री कौन हैं। अभी कुछ महीने पहले का क्लिप है, दोबारा मुझे दिखाई दिया तो सोचा वीडियो बना दूं मैं डिक्टेटरशिप के ऊपर। तो वहां पर जितनी ऑडियंस बैठी हुई थी उस ऑडियंस में किसी को नहीं पता था गुजरात का मुख्यमंत्री कौन है, जबकि चुनाव है, हाईलाइटेड मामला है, सिर्फ सबको पता है गृह मोदी हैं और Amit Shah, इसके अलावा तीसरा नेता का नाम नहीं बता सकते हैं बच्चे वो लोग। ये हाल हमारे देश का जनता का बना दिया गया है। तो डिक्टेटरशिप सिर्फ एक ही तरफ नहीं है, डिक्टेटरशिप दूसरी तरफ भी है, ये आपको पता होना चाहिए, ये बताना जरूरी है। अब आपको सिलसिलेवार तरीके से चीजों को समझाने की कोशिश करता हूं। देखो, भाजपा का एक स्टाइल बन चुका है या फिर वर्किंग मैकेनिज्म है कि एंटी इनकम्बेंसी होती है तो मुख्यमंत्री को हटा देगी, या फिर वो विधायकों, पुराने विधायकों की जो टिकट है ना उनको काट देती है, वो रिपीट नहीं करते, तो एंटी इनकम्बेंसी कुछ इस तरह से वो खत्म करने की कोशिश करती है। अब क्रोनोलॉजी समझिए दोस्तों। अभी आपको पता होगा कि भूपेंद्र पटेल इस समय आज के वक्त में मुख्यमंत्री हैं, लेकिन इससे पहले विजय रूपाणी मुख्यमंत्री हुआ करते थे। विजय रूपाणी ने मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दिया। अब विजय रूपाणी से जब सवाल पूछा गया कि आपने इस्तीफा क्यों दिया, तो कोई जवाब नहीं दिया। लेकिन हमने आपको बताया था कि इस्तीफा देने के पीछे वो पटेल समाज की नाराजगी है, तो भूपेंद्र पटेल को लाया गया। वो उस एंटी इनकम्बेंसी को कम करने की कोशिश की गई, वो खत्म करने की कोशिश कोशिश की गई भूपेंद्र पटेल को ला करके। और विजय रूपाणी से पहले अगर आप देखेंगे तो आनंदीबेन पटेल, उनको दो हज़ार सोलह में यह कह दिया गया कि आपकी उम्र पचहत्तर साल से ऊपर हो चुकी है, इसलिए आपको इस्तीफा दे देना चाहिए मुख्यमंत्री पद से। विजय रूपाणी आते हैं, चुनाव होता है, जीत जाते हैं, वो हो जाते हैं, वो भी रिटायर कर दिए जाते हैं। फिर भूपेंद्र पटेल आते हैं। आनंदीबेन पटेल मुख्यमंत्री कब बनी थी? जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बने थे, इसलिए वो मुख्यमंत्री बनी थी दो हज़ार चौदह से पहले। और आनंदीबेन पटेल से पहले नरेंद्र मोदी थे, तो नरेंद्र मोदी भी चुनाव लड़के नहीं आए थे, वो दो हज़ार एक में केशुभाई पटेल जो हैं उनके स्थान पर लाके रखा गया था। अब केशुभाई पटेल का इतिहास जान लीजिए। केशुभाई पटेल का चार साल, आनंदीबेन पटेल के चार साल, रूपानी जी के चार साल, पांच साल तो कोई पूरे कर ही नहीं पा रहा। अब केशुभाई पटेल का इतिहास मैं आपको बताता हूं। गुजरात में भाजपा को जो उदय हुआ था वो नाइनटीन नाइंटी फाइव में हुआ था। केशुभाई पटेल मुख्यमंत्री बनते हैं, काम अपना अच्छा कर रहे थे। केशुभाई पटेल दो सौ इक्कीस दिन के लगभग मुख्यमंत्री पद पर रहते हैं, लेकिन ना चाहते हुए भी उन्होंने अपनी जो कमान थी वो सुरेश मेहता के हाथों में देनी पड़ी, जिसके पीछे शंकर सिंह बाघेला और दिलीप पारेख के ग्रुप का विरोध था कि शंकर सिंह बाघेला को मुख्यमंत्री बनाया जाए। इसी विरोध के दबाव के लिए पार्टी हाईकमान सुरेश मेहता को कमान दे देती है। अब भाजपा के फैसला भी ज्यादा काम नहीं आया, एक साल भी पूरा हुआ नहीं कि बाघेला बगावत करके अलग हो गए और भाजपा की सरकार गिर जाती है। Congress का समर्थन लेकर के बाघेला मुख्यमंत्री तो बन गए, लेकिन वो भी कार्यकाल पूरा नहीं कर सके। यानी कि नाइनटीन नाइंटी एट में हुए विधानसभा के चुनाव में भाजपा के एक सौ बयासी में से एक सौ सत्रह सीटें जीत करके फिर से सरकार बना लेती है। वैसे बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा। तो विधानसभा अगर आप देखें गुजरात की नाइनटीन सिक्सटी सेवन से ही टूटना शुरू हो जाती है। मुख्यमंत्री आता है, दूसरा चला जाता है, आता है जाता है, आता जाता है, ये सब हिसाब किताब चलने लगा। गुजरात की विधानसभा नाइनटीन सिक्सटी में गठित हुई थी, पूरा पांच साल का टेन्योर निकल गया। सिक्सटी सेवन के बाद से आ रहा है जा रहा है आ रहा है जा रहा है, वो वाला हिसाब किताब चल रहा है गुजरात में। अब ऐसा भी नहीं है कि गुजरात के अंदर कोई भी मुख्यमंत्री पांच साल पूरे नहीं कर पाया, नरेंद्र मोदी जी ने किया था, लेकिन उनके बाद तो कोई चार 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 साल रहकर व्यक्ति मुख्यमंत्री रह रहा है, फिर एंटी इनकम्बेंसी खत्म करने के लिए दूसरा व्यक्ति को लाया जा रहा है। जो ये सब जो कार्य किया जाता है वो आप हाई कमान के कमांड पे किया जाता है, चाहे वो कोई सी पार्टी सही, चाहे वो Congress की सही, चाहे वो BJP की सही। तो BJP में भी आप समझ सकते हैं रिमोट कंट्रोल वाला स्थिति चलता है। तो कम से कम इस तथ्य को भी ध्यान रख करके चीजों को आप कहना, बोलना, शेयर करना शुरू कीजिएगा। ये आपको एक जिम्मेदार व्यक्ति जरूर बनाएगी। इसीलिए मैं कहता हूं कि राजनीति में आपको सिर्फ एक तरफा सोच रखना जरूरी नहीं है, आपको दिमाग खोल के रखना। अब आपको एक बहुत सॉलिड सा एग्जांपल देता हूं अपना इतिहास से। देखिए, के कामराज ने इंदिरा गांधी को प्रधानमंत्री इसीलिए नहीं बनाया कि वो महिला है, फिर नेहरू की वो बेटी है, इसलिए नहीं बनाया था। के कामराज को पता था कि अभी स्थिति ऐसी है कि हम इंदिरा गांधी को आगे प्रोजेक्ट करेंगे, वोट इनके नाम पे बहुत अच्छा हमें मिल जाएगा और इनको हम प्रधानमंत्री बना देंगे, इनको अनुभव बहुत ज्यादा नहीं है, थोड़ा दबाव डालेंगे, फिर मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री अपने किसी एक व्यक्ति को बना देंगे या फिर बन जाएगा वो दूसरा व्यक्ति जिसको रिमोट कंट्रोल कर सकते हैं, या फिर इंदिरा गांधी को रिमोट कंट्रोल करेंगे। लेकिन वो नहीं कर पाए थे। इंदिरा गांधी ने बताया कि एक अच्छा नेता कैसा होता है, किस तरह से डिसीजन लिए जाते हैं। तो के कामराज आगे कहते हुए पाए गए, उन्होंने आगे कहा कि एक बड़े नेता की एक बड़ी बेटी और एक छोटे नेता की एक छोटी गलती ने पूरा इस देश का इतिहास बदल के रख दिया। अगर के कामराज चाहते तो इंदिरा गांधी को प्रधानमंत्री नहीं बनने देते, लेकिन उन्होंने दाव खेला कुछ, निकला कुछ और हुआ कुछ। इसलिए राजनीति में ना सिर्फ आंख बंद करके सिर्फ एक नैरेटिव पे मत चलिए, हर तरफ से सोचना शुरू कीजिए। डिक्टेटरशिप सिर्फ एक पार्टी के अंदर नहीं है, रीजनल पार्टीज में बहुत है, नेशनल पार्टीज में बहुत है, कोई दूध का धुला नहीं है, सब ऐसी है। इसलिए आपको बताना जरूरी था। इस वीडियो को तीन व्हाट्सएप ग्रुप पर शेयर कीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम। Stay updated, stay educated, सत्यमेव जयते। नमस्कार।